लोटस आरवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं ओद्पल चौधरी आज हम बात करें क्या रोज आलू खाना सही है आई शूरू करते हैं आज का वीडियो ज्यादतर घरों में हर दिन आलू खाया जाता है किसी ना किसी फॉर्म में हम आलू का सेबन कर लेते हैं कभी आलू के चिप्स तो कभी आलू की सब्जी और बारिस हो गई तो आलू के पकोड़े तो बनते ही हैं मुझे याद है कि जब किस्वन में इस्कूल के लगबग हर दिन मैं टिफिन में आलू की सब्जी और रोटी खाता था लेकिन ज्यादतर बच्चों के टिफिन में आलू की सब्जी ही देखती है ऐसा इसलिए क्योंकि आलू से जट पट कई डिसीस तयार की जा सकती है चाहें आलू का पराठा हो य करना चाहिए या नहीं रोज अलू का सेवन कर सकते हैं एक अलू में 85 से 100 कैलोरीज होती है लेकिन आलू की मात्रा और आलू खाने का तरीका यह तै करेगा कि आपके लिए रोज आलू का सेवन नुक्सान दायक है या नहीं इसका मतलब यह है कि आलू को गलत तरीके से खाएंगे तो यह आपकी सेहत को बिगार देगा रोज एक माध्यम आकार का आलू खा सकते हैं आलू को डी फ्राइ करने की गलती कभी न करें आलू को बेक इस्टीम या रोश करके खा सकते हैं आपकी प्लेट के केवल एक चोत्याई हिस्से में ही आलू होना चाहिए आलू में ज्यादा नमक डालने से भी बचना चाहिए आलू में कार्भो हाइड्रिट की मात्रा ज्यादा होती है इसलिए डायबिटीज के मरेज्यों को इसे रोज नहीं खाना चाहिए किया रोज आलू खाना हाट के लिए हानिकारख है दो नहीं ऐसा नहीं है आलू खाना सेहत के लिए हानिकारख नहीं होता है लेकिन आलू में काप्स होता है इसे गलत तरीके से खाएंगे तो कॉलोस्ट्रोल बढ़ सकता है अलू में मौझूद पॉटेसियम से ब्लेट पेशर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है अलू में मौझूद फाइबर भी आठ डिजीज के खत्रे को कम करता है अलू को ज़्यादा तेल और मिर्श मसाले के साथ खाना हानिकारक हो सकता है अलू में पॉटेसियम होता है जिससे स्यीप साइक्ल इंप्रूब होती है रात को आलू खाते Sumay इस बात का ध्यार नक्यें की वह इस्टीम किया गया हो या बेख किया गया हो क्या आलू खाने से बजन बढ़ता है यह हमारे एक ब्योर्स का सवाल है आलू काने से बजन बढ़ जाए आलू में सुगर का कॉप्स होता है इसलिए लोगों को लगता है कि इसे काने से बजन बढ़ता है लेकिन ऐसा नहीं है और बजन बढने के पीछे कई कारण वो सकते हैं जिसमें डाइट केवल एक कारण है अगर आप सारे कुप से एक्टिव है तो संतुलिक मात्रा में आलू का सेवन करते हैं तो आपका बजन नहीं बढ़ेगा आलू झाने से बजन बढ़ने की सीमा सीधा संबन नहीं है तो यह हमारा आज का वीडियो आपको काशा लगा कमेंट करके बताएं धन्यवाद